Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ जो टिप्स शेयर करने वाली हूँ वो किचन में काफ़ी ज़्यादा काम आती हैं, काफ़ी हेल्पफुल टिप्स हैं ये। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। आज की टिप नंबर वन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। इसमें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक स्पाइस मिक्स जो कि है पिज़्ज़ा मिक्स, जो कि हम पिज़्ज़ा के ऊपर टॉप करते हैं जब हम पिज़्ज़ा सर्व करते हैं उस टाइम पे, और इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। इसमें गार्लिक, ऑरिगेनो, काफ़ी सारे हर्ब्स होते हैं। तो ये आप मार्केट से इस तरह का लेके आते हैं, इस तरह का ये दिखता है। आज मैं आपके साथ इसी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, आप घर पर इसको किस तरह से बना सकते हैं। इसमें सबसे पहले हमारा बेजल जाता है, सेकंड है ऑरिगेनो, इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स के साथ ही इसमें हम गार्लिक पाउडर ऐड करते हैं। गार्लिक पाउडर अगर आपके पास नहीं है तो नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ शेयर करूंगी आप घर पर किस तरह से इंस्टेंट गार्लिक पाउडर बना सकते हैं। साथ ही इसमें जाएगी काली मिर्च। तो यहाँ पर अभी जो मेरे पास गार्लिक पाउडर रेडीमेड है मैं उसको यूज़ कर रही हूँ क्योंकि वो बॉटल मेरी काफ़ी पुरानी है, तो नया मैं आपको अभी दिखाऊंगी इस टाइम बना के। अभी ये इंस्टेंट मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून का ये स्पून लिया है, मेजरिंग स्पून। इससे लगभग दो स्पून मैंने डाला है इसमें गार्लिक पाउडर। तो टू टेबल स्पून इसमें जाएगा गार्लिक पाउडर। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है काली मिर्च का पाउडर। तो आपके पास पाउडर है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये जस्ट क्रश करके अभी डाली है, तो ये एक स्पून से थोड़ी सी कम है। वन टेबल स्पून ही मैंने ऑरिगेनो, वन टेबल स्पून ही बेजल डाली है मैंने इसमें, और थोड़े से मैंने चिली फ्लेक्स डाले हैं वन टीस्पून जितना। तो चिली फ्लेक्स आप अपने हिसाब से बढ़ा घटा सकते हैं। और इसको मैंने ग्राइंडिंग जार में लेकर एक बार हल्का सा चर्न कर लिया ताकि ये सारी चीज़ें एक सार हो गई। और अब ये देखिए हमारा ये स्पाइस मिक्स बनकर रेडी है। आप देख सकते हैं बिल्कुल ये मार्केट जैसा ही लग रहा है। मार्केट वाला जो है वो थोड़ा सा पुराना हो गया था तो वो थोड़ा सा जम जाता है। जैसे आप देख रहे हैं गार्लिक पाउडर भी बॉटल में काफ़ी दिनों तक रखने पर जम जाता है, तो उसी तरह का इसका भी टेक्सचर है। बट जो मैंने अभी फ्रेश बनाया है और अभी ही ग्राइंड किया है तो जो गार्लिक पाउडर के चंक्स थे वो भी इसमें फ़ाइन हो गए हैं। तो इसको इस बॉटल में मैं फिल कर रही हूँ और ये हमारा homemadepizzamix रेडी हो गया है। अगर आपके पास फ्रेश बेजल और फ्रेश ऑरिगेनो है तो उनको भी आप ड्राई करके यूज़ कर सकते हैं इस मिक्स को बनाने के लिए। मेरे पास इस टाइम अवेलेबल नहीं था तो मैंने ये मार्केट वाला जो है वो यूज़ किया है इस मिक्स को बनाने के लिए। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करके देखें।
नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ किस तरह से आप घर पर इंस्टेंट गार्लिक पाउडर बना सकते हैं। अगर आपके पास गार्लिक पाउडर नहीं है तो आप इस मेथड से गार्लिक पाउडर बनाकर फिर आप पिज़्ज़ा मिक्स बना सकते हैं। उस जगह पे आप ये वाला गार्लिक पाउडर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर लगभग मैंने हाफ़ कप ये गार्लिक पील कर ली थी अच्छे से और इसको अब मैं कर रही हूँ बारीक बारीक चॉप। बारीक बारीक चॉप मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि इसको ड्राई करना आसान रहे। अगर आप पूरी गार्लिक रखेंगे तो फिर वो ड्राई नहीं हो पाएगी अच्छे से और ड्राई नहीं हो पाएगी तो फिर उसका पाउडर भी नहीं बन पाएगा। तो यहाँ पर जितना बारीक आप चॉप कर पाएँ उतना बारीक इसको चॉप कर लें। तो इस तरह से मैंने इसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है। ये इंस्टेंट मेथड है तो इसमें मैं गार्लिक को फ्राई करके इनको ड्राई करूँगी। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो आपके साथ शेयर किया हुआ है जिसमें मैंने सन ड्राई और माइक्रोवेव में ड्राई करके गार्लिक पाउडर बनाया था। तो यहाँ पर मैंने ये ऑयल लिया है, मस्टर्ड ऑयल। आप यहाँ पे ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं क्योंकि ये जो ऑयल है बाद में आप इसको एज अ गार्लिक ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर इसको दाल तड़का वगैरह में यूज़ करूँगी तो मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप यहाँ पे ऑलिव ऑयल या कोई और ऑयल जो आप कुकिंग में यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं, उससे कोई ख़ास फ़र्क आपको नहीं यहाँ पे पड़ेगा। तो यहाँ पर जैसे ही ऑयल स्मोक पॉइंट पर पहुँचेगा तब हम इसमें ऐड करेंगे गार्लिक। मस्टर्ड ऑयल है तो इसको यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ में फिर कच्ची स्मेल आती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मोक पॉइंट पर पहुँचा कर मैंने इसमें डाल दिया है गार्लिक। यहाँ पर गार्लिक को आप छलनी में रख कर भी इसमें फ्राई कर सकते हैं ताकि आप इसको इजीली निकाल भी सकें। तो यहाँ पर मैंने ऑयल भी थोड़ा सा कम ही लिया है और इसमें मैंने ये गार्लिक ऐड कर दिया है। पहले मैंने एक बंच डाला है बट इसमें जगह थी तो मैंने ये सारा गार्लिक इसमें ऐड कर दिया है। और अब इसको मीडियम फ्लेम पर मैं इस तरह से फ्राई कर रही हूँ। साथ के साथ मैं इसको हिलाती भी जा रही हूँ ताकि वो बर्न नहीं हो। हमें हल्का सा जो ब्राउनिश कलर होता है ना वो इस पर लेकर आना है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, अदरवाइज़ फिर वो जल जाएगी और फिर उसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। तो आंच पर आप पूरा कंट्रोल रखें। अगर आप तेज़ आंच पर चलाते हुए कर सकते हैं तो तेज़ आंच पर कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप आंच को मीडियम ही रखें। जैसे मैंने तो मीडियम रखी है क्योंकि पैन भी बहुत पतला है। इसको ज़्यादा सिकने में टाइम नहीं लगेगा। बस आप देख सकते हैं कलर पे आप ध्यान दें कि कलर किस तरह का है इसका, और आपको खुद से ही क्रिस्प क्रिस्प लगने लगेंगे और थोड़े हल्के हो जाते हैं वेट में। तो ये देखिए इस तरह से इस टाइम पे ऑलमोस्ट डन है। मैंने यहाँ पर गैस बंद कर दी है और इमीडिएटली इसको ट्रांसफ़र किया है एक छलनी में। छलनी से क्या होगा, जो इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा और ये ड्राई होने में भी इजी हो जाएगा। जैसे ही इसका एक्सेस ऑयल निकल जाएगा, आप इसको जब चलाएंगे तो आपको बहुत ही क्रिस्प सी साउंड आएगी। तो बस ये इसी तरह का होना चाहिए, बहुत सॉगी टाइप के नहीं आपको निकालने हैं फ्राई करके। इसको जलने नहीं देना, बट इसको क्रिस्प हमें करना है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें और उसको बैलेंस करते हुए ही आप इसको फ्राई करें। तो ये देखिए थोड़ी देर मैंने इसे ठंडा होने दिया था और जो ये ऑयल है प्लेट में इसको भी मैं ठंडा होने दूंगी। और इस ऑयल को हम, जैसे मैंने पहले बताया कि काफ़ी सारी चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं, एज अ गार्लिक ऑयल और काफ़ी फ्लेवरफुल ये ऑयल है तो इसको आप स्टोर करके रखें, ऐसे ही वेस्ट नहीं करें। थोड़ा सा ही ये काफ़ी होता है किसी भी चीज़ में फ्लेवर देने के लिए। अब ये गार्लिक हमारे ठंडे हो गए हैं तो इसको ले लिया है एक ग्राइंडिंग जार में मैंने और इसको देखिए चर्न किया है। विद इन मिनट ये हमारा चर्न होके इस तरह का पाउडर फॉर्म में आ जाएगा। तो आप इसको पल्स मोड पे चर्न करें, अदरवाइज़ ये पेस्ट बन जाएगा। तो उस तरह हमें नहीं करना है। जब हम चर्न कर लें उसके बाद भी इसको हम एक प्लेट में थोड़ी देर फैला के रखेंगे। जब ये बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएगा फिर हम इसको स्टोर करेंगे किसी भी बॉटल में। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह का इस, इसमें है, कुछ चंक्स भी रहते हैं तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत फाइन आप मत करें। इस तरह से ये देखिए हमारा पाउडर बनके रेडी हो गया है। इसको प्लेट में फैला लेंगे और फिर हम इसे स्टोर करेंगे किसी भी बॉटल में। नेक्स्ट टिप, हम अक्सर घर पर गार्लिक ब्रेड बनाते हैं बट उसको हम बटर के साथ बनाते हैं जो कि थोड़ा सा हेवी हो जाता है। अगर आप भी हेल्थ कॉन्शियस हैं, थोड़ा सा आप नहीं चाहते कि आप बटर के साथ उसे बनाएं, तो आप इस तरह से ब्रेड को स्लाइस कर लें। और यहाँ पर जो भी अब मिक्स बनाते हैं, यहाँ पर मैंने ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स, बेसिल इसमें डाला है और इसके साथ ही इसमें आप क्रश करके गार्लिक डाल सकते हैं या फिर मैं इसमें जैसे डाल रही हूँ गार्लिक पाउडर, तो वो मैंने इसमें ऐड किया है। और इसके बाद मैंने बटर की जगह इसको ऑलिव ऑयल के साथ में बना रही हूँ, तो इस मिक्सचर में मैंने डाल दिया है ऑलिव ऑयल। यहाँ पर इसमें बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। मेरे पास अनियन पाउडर भी है तो वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, इसका भी काफ़ी अच्छा इसमें टेस्ट आता है। और इस मिक्स को आप अच्छे से मिक्स कर दें और उसके बाद इसको अप्लाई करें ब्रेड के ऊपर। आप देखेंगे उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, साथ ही कम कैलोरीज़ के साथ में ये हमारी गार्लिक ब्रेड बनकर रेडी हो जाती है। यहाँ पर ऑलिव ऑयल को आपको गर्म करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये बहुत अच्छे से सारी चीज़ों में ब्लेंड हो जाता है अच्छे से। और इसके बाद इसे अप्लाई कर दिया था मैंने। कुछ स्लाइसेस पर मैंने इस तरह से चीज़ इसके ऊपर लगा दिया था और कुछ को मैंने सिंपल जो मिक्सचर बनाया था उसी के साथ मैंने टोस्ट किया है। तो आप देख सकते हैं दोनों ही काफ़ी अमेजिंग लग रहे हैं और दोनों का ही टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। बटर इसमें नहीं है, ऐसा टेस्ट में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता है। ऑलिव ऑयल के साथ भी उतनी ही अच्छे ये टोस्ट बनकर रेडी होते हैं, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। तो ये थी आज की मेरी किचन टिप्स, उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होंगी। उम्मीद है आज का वीडियो आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको यहाँ पर कोई भी टिप्स पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई है। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.